विद्यूत लेपन द्वारा पीतल की चाबी पर तांबे की परत चढ़ाना विद्यूत लेपन एक ऐसी विदी है, जिसके द्वारा विद्यूत धारा प्रवाहित करके एक धातु की परत किसी दूसरी धातु पर चढ़ाई जा सकती है विद्युत लेपन द्वारा किसी भी धातु को अधिक चमकीला बनाया जा सकता है इससे धातु को जंग लगने से भी बचाया जा सकता है विद्युत लेपन के क्रिया विद्युत अब घटन पर आधारित है आवश्यक सामगरी कौपर सलफेट के रवे या क्रिस्टल कौपर की एक पट्टी जिसका आकार लगभग 3 इंच बटा दो इंचो पीतल की एक जाबी या की 4.5 वोल्ट की एक बैटरी विद्युत रोधी परत चढ़ा तामबे का तार कांच या प्लास्टिक का जार या पीकर कांच या प्लास्टिक का जार लेकर उसे गर्म पानी से 3-4 भर लें इस पानी में थोड़ा सा कौपर सलफेट खोलें इससे नीले रंग का विलियन तयार हो जाएगा एक कौपर की पट्टी लेकर उसमें एक छोटा सा छेत करें विद्युत रोधी परत चढ़ेतार की सहायता से इस पट्टी को बैटरी के धनात्मक इलेप्रोट से चोड़ें इतल की चाबी कुसास करके तांबे के विद्युत रोधी परत चढ़ेतार की सहायता से बैटरी के रिनात्मक टर्मिनल से चोड़ें तांबे की पट्टी और इतल की चाबी दोनों को ही कौपर सलफेट के घोल में डाल दें कुछ ही समय में आप देखेंगे कि तांबे की एक सुन्दर परत कील पर चढ़ने लगी है। जब ये परत पूरी तरह से चढ़ जाए तब कील को बाहर निकाल कर पानी से अच्छी तरह धो लें। इस प्रकार पीतल पर तांबे का विद्युत लेपन हो जाता है।